तो दोस्तों, आज 6 जनवरी 2020 सोमवार का दिन हो चुका है और आज की ताजा खबरें और आज की बड़ी खबरें आपके लिए हाजिर हैं। आपको बता दें, आज की बड़ी खबर में प्याज की महंगाई को लेकर एक बड़ी खबर आई है। इसके अलावा आज की बड़ी खबरों में घरेलू gas सिलेंडर को लेकर एक बड़ी खबर आई है। इसके अलावा आज की बड़ी खबरों में एटीएम से पैसा निकालने को लेकर एक बड़ी खबर आई है। तो दोस्तों, आज हम आपको अपने इस वीडियो में इन्हीं सब महत्वपूर्ण खबरों के बारे में बताएंगे। इसके अलावा बताएंगे और भी बड़ी खबरें। तो वीडियो को थोड़ा सा भी भगाए बिना ध्यान से आखिर तक देखते रहिए। बस वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक शेयर करना ही हमारी मेहनत का फल होता है। तो आइए बिना देर किए चलते हैं सीधे आज की पहली बड़ी खबर की तरफ। आज की पहली बड़ी खबर में जैसा कि आप देख सकते हैं कि मंडी में प्याज के दामों में आई नरमी, जल्द ही लोगों को आधी कीमत पर मिलेगा प्याज। जी हाँ, जैसा कि आप जानते हैं अभी पूरे देश में ही प्याज के दाम इतने हैं कि बहुत सारे लोगों ने तो प्याज को खाना भी छोड़ दिया है, क्योंकि कहीं पर प्याज के दाम सौ रुपए किलो तो कहीं पर डेढ़ सौ तो कहीं पर दो सौ रुपए किलो भी है। लेकिन आपको बता दें अब जल्द ही लोगों को राहत मिलेगी, क्योंकि नासिक से प्याज की नई खेप यानी कि नई फसलें आना शुरू हो गई हैं और इसीलिए जो थोक मंडी है वहां पर प्याज के दाम लगभग आधे हो गए हैं। तो आने वाले दिनों में पूरे देश में इसकी सप्लाई की जाएगी और अब आपको ऐसा हो सकता है कि प्याज पहले के मुकाबले आधे दाम पर यानी कि चालीस रुपए, पचास रुपए या कहीं कहीं पर पैंतीस रुपए भी मिले। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो इस साल ओप्पो, वीवो, शाओमी और वन प्लस समेत कई कंपनियां ला रही हैं फाइव जी फोन। फाइव जी फोन की कीमत कितनी रहेगी, इसका हुआ है खुलासा। जी हाँ, जैसा कि आप जानते हैं कि दिन पर दिन टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है। आपको बता दें इसी की दौड़ में इस साल 2020 में बहुत सारे 5G फोन आ सकते हैं। आपको बता दें एक ताजा रिपोर्ट आई है जिसमें यह बताया गया है कि जो 5G फोन होगा उसकी शुरुआती कीमत तीस हजार रुपए के आसपास रहेगी। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो गैस कनेक्शन को भी करा सकते हैं पोर्ट, नहीं देना होगा कोई एक्स्ट्रा चार्ज। जी हाँ, जैसा कि आप जानते हैं कि अगर हमें किसी टेलीकॉम कंपनी से, सिम कंपनी से दिक्कत होती है, हमें नेटवर्क सही नहीं मिलता या हमें सर्विस सही नहीं मिलता, तो हम अपने नंबर को पोर्ट करा देते हैं और फिर हमारा नंबर तो वही रहता है, लेकिन हमारी जो टेलीकॉम कंपनी है वो बदल जाती है। लेकिन आपको बता दें ये सेम सिचुएशन और ये सेम सिस्टम आपके गैस सिलेंडर के साथ है। अगर आप अपनी एजेंसी से, जिस कंपनी का आपके पास घरेलू गैस सिलेंडर है, उससे खुश नहीं है, तो आप अपने सिलेंडर को पोर्ट करा सकते हैं बिल्कुल मोबाइल नंबर की तरह। इसके लिए आपका कोई चार्ज भी नहीं लगेगा और आप ये काम खुद भी ऑनलाइन कर पाएंगे। ये सब कुछ ऑनलाइन कैसे करना है इसका एक आर्टिकल है जिसका लिंक हम आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देंगे, आप उस पर क्लिक करके पूरी डिटेल देख सकते हैं। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो बैंक के ग्राहकों ने नहीं किया ये काम तो कैश निकालने में होगी दिक्कत। जी हां, अगर आप एटीएम से दस हजार रुपए से ज्यादा का कैश निकालते हैं तो आपको अपना मोबाइल नंबर जो कि आपके अकाउंट में रजिस्टर है उसे अपने साथ रखना चाहिए, क्योंकि देश के सबसे बड़े बैंक ने जो नया नियम लागू किया है उसके मुताबिक अब बिना ओटीपी के दस हजार रुपए से ज्यादा आप नहीं निकाल पाएंगे। आपको बता दें फिलहाल ये नियम देश के सबसे बड़े बैंक sbi में है, लेकिन आने वाले दिनों में ये नियम और भी बैंकों में आ सकता है। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो सरकार की मदद से खोलिए ये शानदार बिजनेस, हर साल हो सकती है पचास लाख रुपए तक की कमाई। यानी आपको सरकार की मदद से हर महीने पचास हजार रुपए से लेकर पांच लाख रुपए मिल सकते हैं कमाई के तौर पर। जी हाँ, अगर आप नौकरी से परेशान हैं और आप चाहते हैं कि आप अपना कारोबार खोलें तो आपको बता दें सरकार की एक योजना इसमें आपकी मदद कर सकती है। आपको सरकार की तरफ से नया बिजनेस खोलने के लिए लगभग अस्सी फीसदी तक का लोन दे दिया जाएगा। आपको बता दें आजकल लोग फिटनेस और फिजिकल ट्रेनिंग पर काफी ध्यान दे रहे हैं और इसीलिए जो सोया मिल्क है यानी कि जो सोया दूध है उसका ट्रेंड बढ़ गया है। आपको बता दें आप सोया मिल्क मेकिंग का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। इसमें लगभग बारह लाख रुपए तक की लागत लगेगी, लेकिन आपको नौ से दस लाख रुपए मुद्रा लोन योजना के तहत मिल जाएगा। जो ताजा रिपोर्ट आई है अमर उजाला पर, उसमें बताया गया है कि आप इस बिजनेस के जरिए हर साल पचास लाख रुपए तक की कमाई कर सकते हैं। बाकी आप अधिक जानकारी के लिए अपनी नजदीकी बैंक में जाकर मुद्रा योजना के बारे में पूछ सकते हैं। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो बड़ा झटका, लगातार चौथे दिन महंगा हुआ petrol डीजल, लोगों पर पड़ रही है महंगाई की मार। जी हां, लगातार petrol डीजल के दाम बढ़ते जा रहे हैं। आपको बता दें अमेरिका ईरान के बीच काफी ज्यादा तनाव चल रहा है। जैसा कि हमने आपको बीते रोज बताया था अपने मुख्य समाचार में कि बढ़ सकती है डीजल एक साथ दस रुपए महंगा हो सकता है तो petrol का दाम नब्बे रुपए तक जा सकता है। आपको बता दें लगातार चौथे दिन भी बीते रोज petrol की दाम बढ़े हैं और बीते रोज petrol दस पैसे महंगा हुआ है। इस महंगाई के बाद अभी एक लीटर petrol की कीमत राजधानी दिल्ली में पचहत्तर रुपए चौवन पैसे है। अगर बात की जाए डीजल की तो डीजल के दामों में भी ग्यारह पैसे की बढ़ोतरी हुई है और इस बढ़ोतरी के बाद अभी एक लीटर डीजल की कीमत राजधानी दिल्ली में अड़सठ रुपए इक्यावन पैसे है। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो दिल्ली में आठवीं से पोस्ट ग्रेजुएट तक के लिए निकली है सरकारी नौकरी की वैकेंसी। जी हां, अगर आप सिर्फ आठवीं पास हैं और आप तब भी सरकारी नौकरी करना चाहते हैं तो आपको बता दें DSSSB में असिस्टेंट के लिए रिक्वायरमेंट आई है और कई सारे पदों पर ढेरों वैकेंसी निकाली गई है। लगभग आपको पैंतीस हजार रुपए तक इसमें सैलरी मिल जाएगी। अगर आप आठवीं पास हैं तब भी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा आपको बता दें दसवीं पास वालों के लिए बड़ी संख्या में परिवहन निगम में भी नौकरी का मौका सामने आया है। इसके अलावा बारहवीं पास वालों के लिए भी सरकारी नौकरी का मौका आया है Indian Coast Guard की तरफ से। ये नाविक की वैकेंसी है। दोस्तों इन तीनों ही वैकेंसी के बारे में अगर आप अधिक जानना चाहते हैं, चाहते हैं ऑनलाइन अप्लाई करना, तो हम आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक देंगे जिस पर आप क्लिक करके इन तीनों ही वैकेंसी के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो हुआवे P40 Pro जल्द मार्केट में देगा दस्तक, मिलेगा सात कैमरे का सपोर्ट। जी हाँ, मोबाइल फोन का कंपटीशन जारी है। जैसा कि आप जानते हैं अब आजकल के फोन में एक दो कैमरे तो होते नहीं, कैमरे में या तो तीन चार पांच कैमरे होते ही हैं। लेकिन आपको बता दें हुआवे कंपनी की तरफ से एक बड़ी खबर आई है। हुआवे का फोन मार्च में आ सकता है जो कि होगा P40 Pro और इस फोन में आपको सात कैमरे का सेटअप मिलेगा, सेवन कैमरों का। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो आज 6 जनवरी 2020 को ये रहेगा पूरे भारत में मौसम का हाल। मौसम विभाग ने जारी किया है मौसम का पूर्वानुमान। जी हाँ, मौसम विभाग की तरफ से आज 6 जनवरी के लिए मौसम का पूर्वानुमान जारी किया गया है। हालांकि आज जो ताजा रिपोर्ट आई है मौसम को लेकर वो बहुत थोड़ी है। आपको बता दें जो ताजा रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक अरुणाचल प्रदेश और पूर्वी असम में एक दो स्थानों पर बारिश हो सकती है। इसके अलावा दक्षिणी तटवर्ती आंध्र प्रदेश में जो बारिश हो रही है वो जारी रहेगी। इसके अलावा तमिलनाडु और केरल में भी हल्की फुल्की बारिश हो सकती है। तो फिलहाल सिर्फ इन्हीं क्षेत्रों में बारिश होगी, बाकी पूरे देश में मौसम सूखा रहने की उम्मीद है। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो अब आसानी से क्रेडिट होगी खाते में पेंशन, सरकार ने निकाला है नया फॉर्मूला। जी हां, केंद्र और राज्य सरकार के पेंशनरों के लिए अच्छी खबर है, यानी जिन लोगों को पेंशन मिलती है ये खबर उन लोगों के लिए है। आपको बता दें सरकार जो पेंशन सिस्टम है उसको डिजिटाइज कर सकती है, यानी कि डिजिटल कर सकती है और जो पेंशन लोगों को मिलती है उसे फास्ट कर सकती है। आपको बता दें अगर अभी कोई कर्मचारी रिटायर होता है तो जो उसकी पेंशन है वो पेंशन उसे मिलने में, उसके खाते तक पहुंचने में दो से तीन महीने लग जाते हैं। लेकिन आपको बता दें सरकार की तरफ से जो सिस्टम तैयार किया जा रहा है उसके जरिए ये जो पेंशन का पैसा है वो बिल्कुल आसानी से और बहुत जल्दी मिल सकेगा। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो जल्द सस्ती हो सकती है डायबिटीज की प्रमुख दवाएं, मरीजों को बड़ी राहत। जी हाँ, डायबिटीज के मरीजों के लिए अच्छी खबर है, जल्द ही डायबिटीज की प्रमुख दवाओं के पेटेंट की अवधि खत्म होने जा रही है। आने वाले चार से पांच सालों में डायबिटीज की महंगी दवाओं के सस्ते विकल्प उपलब्ध होने की संभावना है। दवाई की कीमतों में लगभग सत्तर फीसदी तक की कमी आ सकती है रिपोर्ट के मुताबिक, यानी जिन दवाई का खर्चा पहले हजार रुपए का था तो वो आने वाले दिनों में मात्र तीन सौ रुपए का रह जाएगा। दोस्तों अगली खबर बताने से पहले आज का जो हमारा बड़ा सर्वे है, आज का जो हमारा बड़ा सवाल है वो इसी खबर से जुड़ा हुआ है। आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि जो भी बड़ी बड़ी बीमारियां हैं क्या उन दवाइयों को सरकार की तरफ से फ्री में देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। तो फटाफट से अपना जवाब इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें, इससे बहुत कुछ पता चलेगा। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो नासा ने सुनाई सूरज की असली आवाज, आप भी सुन सकते हैं। जी हाँ, आपको बता दें अभी ट्विटर पर इस बात का बड़ा हंगामा मचा हुआ है। अगर आप ट्विटर नहीं चलाते होंगे तो शायद आपको इसके बारे में पता नहीं होगा। ट्विटर पर अभी ये बवाल चल रहा है कि आखिर सूर्य की आवाज यानी कि सूरज की आवाज कैसी होती है। आपको बता दें सूरज भी एक तरीके का आग का गोला है और उसमें बहुत ऊंची ऊंची लपटें उठती रहती हैं। इसीलिए सवाल आता है कि क्या सूरज की भी अपनी कोई आवाज है, कोई साउंड है। तो आपको बता दें इन्हीं सब के बीच अमर उजाला पर नासा की तरफ से एक बात बताई है। आपको बता दें अमेरिका की जो स्पेस एजेंसी है नासा, उसने खुद इस ऑडियो को लोड किया है और बताया है कि सूरज की जो आवाज है वो कैसी है। हम आपको उस ऑडियो का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देंगे, आप भी जाकर देख सकते हैं। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो साल 2020 में लगातार छुट्टियों का होगा शानदार संयोग, कर सकते हैं वीकेंड में घूमने की प्लानिंग। जी हाँ, नए साल आपके लिए सिर्फ नया साल नहीं लाया बल्कि ये नया साल लगातार छुट्टियों की सौगात भी लेकर आया है। आपको बता दें इस साल में ऐसा संयोग हो रहा है कि लगातार चार चार दिनों की छुट्टियां कई बार हो सकती हैं। आपको बता दें, जी बिजनेस की तरफ से ये ताजा रिपोर्ट साझा की गई है और बताया गया है कि पूरे कैलेंडर को देखकर ये बात बताई गई है। आपको बता दें, इस साल में कई बार चार दिनों की, तीन दिनों की लगातार छुट्टी हो सकती है, जिसमें आप घूमने का प्लान बना सकते हैं। लेकिन आपको बता दें, इसी के साथ एक और जरूरी बात कि अगर चार चार दिन तक लगातार छुट्टी होगी तो लगातार चार दिन तक बैंक भी बंद रह सकते हैं, तो आपको इसका भी ख्याल रखना होगा। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो amazon पर चल रही है घर के सामानों के लिए बड़ी सेल, मिल रहा है बम्पर डिस्काउंट। जी हां, amazon पर अभी एक सेल चल रही है जो कि जल्द ही खत्म हो जाएगी। आपको बता दें, इस सेल की आखिरी डेट कल 7 जनवरी 2020 है। अगर आप अपने घर के लिए तेल, सरफ, साबुन या जो भी घर के सामान होते हैं उन्हें मंगाना चाहते हैं तो अभी amazon पर काफी ज्यादा अच्छा ऑफर चल रहा है। लगभग आप सामान पर 50% की सेविंग कर सकते हैं। जो amazon पर बैनर लगाया गया है उस पर जो लिखा है उसके मुताबिक हम आपको एक लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देंगे, आप जिस पर क्लिक करके ये जान पाएंगे कि कौन कौन से सामान पर अभी बम्पर डिस्काउंट चल रहा है। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो रॉयल एनफील्ड लाएगी 150 से 250 सीसी की चार हल्की मोटरसाइकिल। जी हां, आपको बताएं, बुलेट बाइक बनाने वाली कंपनी जिसका नाम है रॉयल एनफील्ड, इस कंपनी की बिक्री पिछले कुछ महीनों में काफी अच्छी नहीं रही, इसीलिए कंपनी ऐसे में अब हल्की बाइक बनाएगी और हल्की बाइक उतारने की योजना बनाई गई है बुलेट बाइक बनाने वाली कंपनी की तरफ से। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो एयरटेल यूजर के लिए बड़ी खुशखबरी, डिजिटल टीवी हुआ बहुत सस्ता, शुरुआती कीमत मात्र ग्यारह सौ रुपए। जी हां, एयरटेल की तरफ से फिर से एक बड़ा ऑफर आया है, लेकिन ये ऑफर एयरटेल डीटीएच के लिए है, यानी जो एयरटेल का केबल सेट टॉप बॉक्स है। आपको बता दें, एयरटेल ने अपने सेट टॉप बॉक्स की कीमतों को काफी कम कर दिया है। एयरटेल का जो एसडी यानी कि non HD set top box है वो अभी आपको मात्र ग्यारह सौ रुपए का मिल जाएगा। वहीं आपको अभी एचडी सेट टॉप बॉक्स तेरह सौ रुपए का मिल जाएगा। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो थाईलैंड और अमेरिका के अमरूद बिगाड़ रहे हैं जायका, चटक रंगों के फेरे में लोग खा रहे हैं धोखा। जी हां, आपको बता दें, अभी देश की राजधानी दिल्ली में और कई सारे राज्यों में अमेरिका और थाईलैंड के अमरूद बेचे जा रहे हैं, जो कि लगभग इलाहाबादी अमरूद की कॉपी लगते हैं। आपको बता दें, जो थाईलैंड के और अमेरिका के अमरूद है वो तो देखने में काफी बड़े बड़े और दूर से बहुत ज्यादा स्वादिष्ट लगते हैं, लेकिन आपको बता दें जब इसे लोग खरीद रहे हैं तो इन अमरूद का स्वाद बिल्कुल बेस्वाद है, यानी कि ये अमरूद अच्छे नहीं हैं क्योंकि ये हाइब्रिड अमरूद हैं। बात करेंगे आज के अगले बड़े खबर की, तो अमेरिका ईरान तनाव के चलते लगातार चौथे सप्ताह महंगा हुआ सोना। आइए बताएं सोने चांदी के ताजा भाव। जी हां, बीते सप्ताह दिल्ली के सर्राफा बाजार में सोना आठ सौ पंचानवे रुपए महंगा हुआ है और इस महंगाई के बाद अभी 10 ग्राम सोने की कीमत दिल्ली के सर्राफा बाजार में इकतालीस हजार दो सौ नब्बे रुपए है। अगर बात की जाए चांदी की, तो बीते सप्ताह चांदी के दामों में भी सात सौ रुपए की तेजी देखने को मिली है और इस तेजी के बाद अभी एक किलो चांदी की कीमत दिल्ली के सर्राफा बाजार में अड़तालीस हजार पांच सौ रुपए है। तो दोस्तों, आज 6 जनवरी 2020 की ये ताजा खबरें थी, महत्वपूर्ण खबरें थी। उम्मीद करता हूं इससे आपको काफी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे इतना चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक शेयर करना ही हमारी मेहनत का फल होता है। बाकी आप रोजाना की ताजा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो बेल का आइकन भी जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.